मासुम गुड़ी पर कुत्तों के हमले पर हाई कोट हुआ गंभीर शिवराज सरकार को भेजा नोटिस किया जवाब तलब मासुम गुड़ी को पांच आवारा कुत्तों ने नोचा था राजधानी भुपाल के बाग सेवनिया शेत्र में तीन साल की मासुम गुड़ी पर आवारा कुत्तों के हमले की घटना को मद्रप्रदेश हाई कोट ने गंभीरता से लिया है हाई कोट ने घटना पर स्वता संग्यान यानी सूओ मोटों में लेते हुए एक जनहती आचिका के तहट इसकी सुनवाई की और राजध के मुख्य सचिव भूपाल कलेक्टर नगर निगम कमिशनर को नोटिस जारी कर चार हफ्तों में जवाब तलब किया है आवारा कुत्तो द्वारा बच्ची को नोचने पर हाई कोट ने राज़सरकार से पूछा है कि ऐसी घटना आखेर बार-बार क्यों हो रही है और इनसे निपटने के लिए क्या उपाय किये गए है गटना पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान ने भी अधिकारियों पर नाराज़गी जताई थी एक जनवरी को एक निर्मान कारे में लगे श्रमिक की मासूम बेटी वही खेल रही थी तभी आवारा कुट्टों के एक जुंड ने बच्ची पर अचानक हमला कर दिया और उसे बुरी तरह नोच खरोश दिया कुट्टों के हमले में बच्ची को सिर, कान और हाथ में गहरे जक्म हो गए बच्ची के शरीर में कई जगा चोड भी लगी है मैं हूं सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं टाइम एट मध्यप्रदेश आपका अपना चैनल है आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें लाइक करें, फॉलो करें और शेर करना बिल्कुल न भूलें मासुम गुड़ी पर कुत्तों के हमले पर हाई कोट हुआ गंभीर शिवराज सरकार को भेंजा नोटिस किया जवाब तलब मासुम गुड़ी को पांच आवारा कुत्तों ने नोचा था राजधानी भुपाल के बाग सेवनिया शेत्र में तीन साल की मासुम गुड़ी पर आवारा कुत्तों के हमले की घटना को मद्रप्रदेश हाई कोट ने गंभीरता से लिया है हाई कोट ने घटना पर स्वता संग्यान यानी सुओ मोटों में लेते हुए एक जनहती आचिका के तहट इसकी सुनवाई की और राजध के मुख्य सचेव भूपाल कलेक्टर नगर निगम कमिशनर को नोटिस जारी कर चार हफ्तों में जवाब तलब किया है आवारा कुत्तो द्वारा बच्ची को नोचने पर हाई कोट ने राजसरकार से पूछा है कि ऐसी घटना आखेर बार-बार क्यों हो रही है और इनसे निपटने के लिए क्या उपाय किये गए है गटना पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंग चौहान ने भी अधिकारियों पर नाराजगी जताई थी एक जनवरी को एक निर्मान कारे में लगे श्रमिक की मासूम बेटी वही खेल रही थी तभी आवारा कुत्तों के एक जुंड ने बच्ची पर अचानक हमला कर दिया और उसे बुरी तरह नोच-खरोश दिया कुत्तों के हमले में बच्ची को सिर, कान और हाथ में गहरे जक्म हो गए बच्ची के शरीर में कई जगा चोड भी लगी है टाइम एट मध्यप्रदेश के लिए ब्यूरो रिपोर्ट मैं हू सीमा वर्मा और आप देख रहे हैं टाइम एट मध्यप्रदेश टाइम एट मध्यप्रदेश आपका अपना चैनल है आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें, फॉलो करें और शेर करना बिलकुल न भूलें